Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ hair wash की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइस आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हमने जशन को करवाया है hair wash. Hair wash routine मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप उसकी ब्रेड देख सकते हैं कितनी ज़्यादा हैवी उसकी ब्रेड है। तो अब हम हफ्ते में दो बार उसे hair wash करवाते हैं। गर्मियों में स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, इतनी ज़्यादा मतलब उसे स्वेटिंग होती है क्योंकि उसके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं, बालों में पसीना बहुत ज़्यादा आ जाता है, इचिंग बहुत ज़्यादा होने लग जाती है। इसी वजह से हम हफ्ते में दो बार उसे hair wash करवाते हैं। तो hair wash के लिए मैंने आयुर हर्बल शैम्पू का यूज़ किया है। मानसून चल रहा है, मानसून में हेयर फॉल की प्रॉब्लम हम सबके हम सबको बहुत ज़्यादा हो रही है। ऐसे में ना आप आयुर शैम्पू का यूज़ करके देखिए। इसके अलावा अपने बालों में दही ज़रूर लगाएं और लेमन का ज़रूर यूज़ करें। ये दो चीज़ें ज़रूर यूज़ करें, आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। Hair wash करने से पहले आप अपने स्कैल्प पर, लेंथ पर दही थोड़ा सा लगा सकते हैं। दो तीन दिन का भी अगर दही पड़ा है तो वो भी आप दही यूज़ कर सकते हैं। या फिर ना शैम्पू में दो तीन ड्रॉप्स लेमन की ऐड कर लीजिए, एलोवेरा की ऐड कर लीजिए, आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी। ऑयलिंग ज़रूर करें, ब्रेड ज़रूर बनाकर रखें और बालों को बिल्कुल भी खुला ना छोड़ें, ड्राई ना रखें क्योंकि मानसून है, स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, चिप चिप वाला मौसम आ चुका है। तो ऐसे में आपको अपनी बालों की एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ेगी, नहीं तो इन दिनों में हमारे बाल बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लग जाते हैं, जिससे कि हमारे बाल थिन हो जाते हैं, पतले हो जाते हैं। तो पूरा साल हम अपने बालों की जितनी केयर करते हैं, अपने बालों को कि हमारे बाल लंबे हो जाएं, मजबूत बने, तो इन दिनों में आके ना हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लग जाते हैं। तो आपको अपने बालों की एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ेगी। जशन को हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि मैं उसके बालों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखती हूँ। आप रेगुलर जशन को देख रहे हैं, आप सबको पता है कि जशन के बाल मतलब आगे से और ज़्यादा उसके बालों की लेंथ इंक्रीज़ हुई है। हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है। आयुष शैम्पू ही मैं काफ़ी टाइम से उसे यूज़ कर रही हूँ। इस शैम्पू के साथ ना उसको बालों में ना तो डेंड्रफ कभी हुआ है, ना ही कभी ईचिंग हुई है, ना ही हेयर फॉल की प्रॉब्लम हुई है, ना ही कोई स्कैल्प इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हुई है। हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हमें कभी भी नहीं आई है। इतना अच्छा मुझे ये शैम्पू पर्सनली मुझे ये वाला शैम्पू बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अगर मैं आपको रेकमेंड करूँ कोई शैम्पू तो मैं आयुष शैम्पू ही आपको रेकमेंड करूँगी कि बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है।
तो देखिए अच्छी तरह से मैं मसाज कर रही हूँ स्कैल्प पर, क्योंकि गर्मियों में तो अगर हम हर रोज़ भी hair wash करें ना, फिर भी हमें चिप चिप नेक पे स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। तो जशन के बाल इतने लंबे हैं, बट दो बार तो हमें hair wash करवाना ही पड़ता है। बहुत मुश्किल होता है hair wash करवाना, बट गर्मियों में करवाना पड़ता है। विंटर्स में तो हम उसे वीक में एक बार ही hair wash करवाते हैं। इसके बाद जब उसके बाल बिल्कुल सूख जाएंगे, फिर उसके बालों में ऑयलिंग करके मैं ब्रेड बनाकर जूड़ा कर दूंगी, बिल्कुल कवर रखते हैं उसके बालों को। तो मानसून में ना आप ऑयलिंग ज़रूर कीजिए, ब्रेड ज़रूर बना कर रखिए, एलोवेरा का यूज़ कीजिए, दही का यूज़ कीजिए, लेमन का यूज़ कीजिए, या फिर आप राइस वाटर का टोनर भी बना सकते हैं। इसकी भी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। तो घर पर ही ये सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं जिनसे आप अपने बालों की बहुत अच्छी केयर कर सकते हैं। ये वाला शैम्पू बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है, वन के जी की बॉटल आप काफ़ी कम प्राइस में बाई कर सकते हैं। तो देखिए जशन को कुछ इस तरह से मैंने करवाया है hair wash. तो अगर आपके साथ भी ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है, डैंड्रफ की, ईचिंग की, हेयर फॉल की या स्कैल्प इन्फेक्शन की, या कोई भी आपको हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो आप इस तरह से अपने बालों की केयर कर सकते हैं। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ मिलूंगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.